मैं डॉक्टर एन के सिंह, वरिष्ठ वैज्ञानिक फसल सुरक्षा, कृषि विज्ञान केंद्र वाराणसी। मक्के में एक बीमारी आती है जड़ सड़न या तना सड़न के नाम से, और ये जो बीमारी मक्के में उन क्षेत्रों में ज़्यादा दिखाई देती है जहाँ पर पानी का निकास नहीं अच्छा होता। और स्पेशली जैसे हम लोग कहते हैं कि जो है कि मक्के की खेती बलुई दोमट मिट्टी में अच्छी होती है जहाँ से पानी निकल जाए। इसके साथ साथ उन खेतों में जहाँ पर लोग मेड़ों पर बुआई मक्के की नहीं करते, पानी लग जाता है, तो वहाँ भी ये बीमारी ज़्यादातर देखने में आती है। और इसमें जो है कि इसके बीमारी के कारणों में अगर देखा जाए तो ये जो है कि ज़्यादातर पीथियम स्पेसीज जो है उससे जो है कि सड़न की बीमारी शुरू होती है, फ्यूजेरियम से भी जो, जो है सड़न शुरू होती है। तो लगभग तीन चार फंगस ऐसे हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं जो इस बीमारी के कारण बनते हैं। और अगर छोटी अवस्था में अगर मक्के की फसल में अगर यह बीमारी आ गई तो मक्का जो है कि ख़त्म हो जाता है और मक्के में बढ़वार नहीं हो पाती और मक्का बिल्कुल एक तरीके से नहीं हो पाता। तो ऐसे में जो है किसान भाइयों से स्पेशली जो आग, मेरा कहना है कि अगर आप मक्के की खेती कर रहे हैं तो पहली चीज़ कि मिट्टी का ख्याल ज़रूर रखें। ऐसी मिट्टी हो जैसे बलुई दोमट की मिट्टी हो जिसमें पानी ज़्यादा देर तक टिकता ना हो। दूसरी चीज़ यह है कि मक्के की खेती में आप जब भी बुआई करें तो मेड़ पर बुआई करें, जिससे जो है कि पानी तने के पास जो है लगे ना, जड़ों के पास ज़्यादा देर तक इकट्ठा ना हो, जिससे सड़न की बीमारी ना हो। इसके साथ साथ जो है कि आप मक्के की खेती में थोड़ा सा जो है कि जैसे उन क्षेत्रों में जहाँ पर फ्यूजेरियम से ज़्यादा उकठा आ रहा हो वहाँ पर जो है कि आपको क्रॉप रोटेशन लेने की ज़रूरत है और एक दो साल उस खेत में मक्के की फसल नहीं लेने से भी जो है गुणात्मक जो है सुधार देखने में आता है। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। साथ ही साथ मक्के के साथ इंटरक्रॉपिंग करें जैसे दलहनी फसलों की, और आपको अलग से कोई खाद या उर्वरकों का प्रयोग नहीं करना पड़ेगा। जो आप दलहनी फसल के लिए जो उर्वरक प्रयोग करेंगे उसी उर्वरकों से आपकी मक्के की फसल भी तैयार हो जाएगी और साथ ही साथ इस तरीके के जो रोग आते हैं इन रोगों से भी आपकी फसल बची रहेगी। जब भी बुआई करें, बीज जहाँ पे इस तरीके की समस्याएं आती हों बीज को शोधित करें। जैसे आप जो है कि दो ग्राम थीरम, एक ग्राम कार्बेंडाजिम प्रति किलोग्राम बीज की दर से शोधित कर सकते हैं। साथ ही साथ जैविक रूप में अगर शोधित करना चाहते हैं तो ट्राइकोडर्मा से शोधित करें। पाँच से छः ग्राम ट्राइकोडर्मा प्रति किलोग्राम बीज की दर से बीज को शोधित करके बुआई करें। और इसके साथ साथ उन प्रजातियों की बुआई करें जो उकठा अवरोधी हैं, तो आपकी फसल अच्छी होगी। आशा करता हूँ कि इस कार्य यह कार्यक्रम आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो।